नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है वैम्पायर हब डॉट कॉम के ऑफिशियल youtube चैनल पे और मैं हूं आपका दोस्त अनुराग।
दोस्तों कैसे हो? फाइनली मैं आ गई एक नई वीडियो के साथ। इसमें हम बात करेंगे आज के टॉप फाइव वैकेंसीज के बारे में और यहाँ पे पाँचवीं पास, दसवीं पास, बारहवीं पास, graduate, PG, diploma, ITI, BTech सबके लिए vacancy आई है। दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखिए, आपको सारा डिटेल्स मालूम चल जाएगा, आपको कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। चलिए हम चलते हैं सीधे अपने वेबसाइट पे और आपको बताते हैं आज के टॉप फाइव वैकेंसीज के डिटेल्स। दोस्तों मैं कंप्लीट डिटेल नहीं बताऊंगा, आपको शॉर्ट में आइडिया दूंगा कि आप इस vacancy के लिए अप्लाई कर पाओगे कि नहीं। और दोस्तों इसका कंप्लीट डिटेल का लिंक दे दूंगा मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, साथ ही पहले कमेंट में। साथ ही दोस्तों मैं इन सारे वैकेंसीज पे फिर से कंप्लीट डिटेल के साथ वीडियो भी बना दूंगा आज और कल में। तो चलिए हम जान लेते हैं आप सबसे पहले इन वैकेंसीज के बारे में कि कौन सी नई वैकेंसीज आई हैं आज के डेट में। दोस्तों आज की पहली vacancy आई है यूपीएससी एनडीए के डिपार्टमेंट से और यहाँ पे 400 नेशनल डिफेंस एकेडमी से पोस्ट हैं। काफ़ी अच्छी vacancy है सेंट्रल गवर्नमेंट की, ऑल इंडिया से कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। और दोस्तों यहाँ पे टोटल vacancy है 400 और कैडेट्स के पोस्ट हैं। इसके लिए कौन अप्लाई करेंगे तो इस vacancy के लिए बारहवीं पास अप्लाई करेंगे और सैलरी आपको मिल जाएगी छप्पन हज़ार एक सौ रुपये पर मंथ की स्टार्टिंग में ही। काफ़ी अच्छी सैलरी है, बारहवीं पास के लिए सपना लगता है, लेकिन हाँ यहाँ पे सच है, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ऑल इंडिया की vacancy है, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। चलिए हम बात करते हैं सेकंड vacancy की। दोस्तों सेकंड vacancy भी बहुत ही खास है और ये vacancy आई है इंडियन कोस्ट गार्ड के डिपार्टमेंट से, भारतीय तटरक्षक के डिपार्टमेंट से। एक सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है, केंद्र सरकार की भर्ती है। और यहाँ पे आपको 350 नाविक जनरल ड्यूटी व डीबी व यांत्रिक के पदों पर vacancy आई है। दोस्तों इसके लिए नाविक जनरल ड्यूटी के लिए दसवीं पास अप्लाई करेंगे और सैलरी आपको मिल जाएगी अट्ठाईस हज़ार रुपये पर मंथ की। नाविक डीबी के लिए अप्लाई करेंगे बारहवीं पास और सैलरी आपको मिल जाएगी तीस हज़ार रुपये पर मंथ की। वहीं यांत्रिक के लिए अप्लाई करेंगे डिप्लोमा पास और आपको सैलरी मिल जाएगी छत्तीस हज़ार रुपये पर मंथ की। दोस्तों काफ़ी अच्छी vacancy है, सेंट्रल गवर्नमेंट की है, तो ऑल इंडिया से आप कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पे कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, तो इसके लिए ज़रूर से मेल कैंडिडेट्स अप्लाई करें। अब दोस्तों चलिए हम चलते हैं थर्ड vacancy की ओर। दोस्तों आज की थर्ड vacancy की बात करें तो आज की थर्ड vacancy आई है N C E S S के डिपार्टमेंट से, बोले तो national centre for earth science studies के डिपार्टमेंट से। और दोस्तों यहाँ पे 51 लेबोरेटरी असिस्टेंट टेक्नीशियन व अन्य पदों पर vacancy आई है, जिसके लिए आप स्क्रीन पर देख सकते हैं graduate, diploma, any graduate, BTech, PG वाले अप्लाई करेंगे और यहाँ पे सैलरी आपको मिल जाएगी बीस हज़ार रुपये से लेकर चालीस हज़ार रुपये पर मंथ की। ये भी काफ़ी अच्छी vacancy है, ऑल ओवर इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए। यहाँ पे फ्रेशर और एक्सपीरियंस दोनों कैंडिडेट के लिए वैकेंसीज हैं।
और ऑल इंडिया की vacancy है, मेल व फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। आप लोग जरूर से इसके लिए भी अप्लाई करिए। दोस्तों अगली vacancy की बात करें तो अगली vacancy आई है बीपीएससी के डिपार्टमेंट से और यहाँ पे डीपीआरओ के पद हैं। बोले तो 31 assistant director cum district public relation officer यानी कि डीपीआरओ के पद हैं। दोस्तों इसके लिए ग्रेजुएट अप्लाई करेंगे। कौन से ग्रेजुएट अप्लाई करेंगे? तो दोस्तों इसके लिए आपको अप्लाई करेंगे bachelor degree in journalism, mass communication from any recognised board वाले। और दोस्तों यहाँ पे सैलरी आपको मिल जाती है काफ़ी अच्छी सैलरी यहाँ पे आपको मिलती है fifty three thousand one hundred rupees से लेकर one lakh sixty seven thousand eight hundred rupees per month की। दोस्तों यहाँ पे भी ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, बशर्ते जॉब लोकेशन रहेगा आपको बिहार और यहाँ पे कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, तो आप लोग ज़रूर से अप्लाई करें। दोस्तों अगली vacancy की बात करें तो अगली vacancy भी बहुत ही खास है और ये vacancy आई है ग्रिडको के डिपार्टमेंट से और यहाँ पे जूनियर इंजीनियर के पदों पर 352 वैकेंसीज आई हैं, जिसके लिए आपको बीटेक वाले अप्लाई करेंगे, डिप्लोमा वाले अप्लाई नहीं कर सकते हैं, मेल व फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे सैलरी आपको मिलती है सैंतीस हज़ार रुपये से लेकर उनचालीस हज़ार रुपये पर मंथ की। दोस्तों इसको अप्लाई करने का लास्ट डेट है 9 जुलाई। दोस्तों इसके बारे में बता दूं और भी डिटेल्स आपको, तो दोस्तों यहाँ पे इलेक्ट्रिकल और सिविल के पोस्ट हैं और इसके लिए आपको कौन अप्लाई करेंगे तो बीटेक इन इलेक्ट्रिकल और उससे रिलेटेड ब्रांच वाले, साथ ही सिविल वाले अप्लाई करेंगे, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। दोस्तों इन पांचों वैकेंसीज के कंप्लीट डिटेल का लिंक हमारे वेबसाइट का लिंक आपको मिल जाएगा पहले कमेंट में, साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। जाइए कंप्लीट डिटेल को पढ़कर अप्लाई कर दीजिए। अगर आप अप्लाई नहीं कर पाते हो तो आप इस वीडियो पे जरूर से कमेंट करें। किसी भी vacancy पे कम से कम 20 कमेंट आ गए कि फॉर्म फिलअप का वीडियो सर बना दो तो मैं बना दूंगा। और दोस्तों इस वीडियो को जरूर से लाइक करें अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, हमारे नए तरीके के वीडियोज़ पसंद आई है तो। इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।